तो हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी वेलकम क्यों माई न्यू ब्लोग मैं आज आया हूँ हिमाचल परदेश की चोटे से गाउं चेतरू के इंदर यहां पर एक चोटा सा मेला लगाए हुआ है मैं उस मेले का ब्रबन करने आया हूँ तो मेले में कहुंचते ही आगे में क्या द देंगल लगा हूँ है तो तो इसमें ना मैंने सचा कि इस पृष्टी का वीडियो बनाकर आप से लोगों के साथ सेर किया जाए हूँ हिमाचल परदेश के इंदर कोई भी मेला लगने से पहले पृष्टी का देंगल करवाय जाता है और पृष्टी लड़वाय जाती है त हिमाचल परदेश के अंदर द्रमसाला कांगडा दिष्टी के इंदर ये चोटा सा गाओं परता है चेतरू जहां पर काफी फूख शूरत और काफी सुंदर चोटा सा मेला लगा हुआ है इसमें चोटे बड़े जूले और काफी तरह की दुखाने लगी हुई है तो मैं इस और आस-पास की दाओं वासी उन मैलो को इंजूई करने के लिए आते हैं और काफी दूर-दूर से मैले के अंदर पिस्ती लड़ने के लिए पेलवान बुलाये जाते हैं और इमाचल परदेश की सबसे इची बाद यह है कि यहां पर हारने वाले पेलवान को भी फुष्का कर दिया जाता है तो काफी दूर-दूर से जैसे पंजाव हो गया अंदर परदेश हो गया मारस्त हो गया काफी दूर-दूर से हरियाना हो गया काफी दूर-दूर से पेलवान बुलाये जाते हैं और इन पेलवानों के अंदर सब्सक्र पेलवान हरियाना से बुलाये जाते और उन्से काफी बड़ी कुष्टी करवाया जाती है और आने वाले पेलवान को भी लिलास लेकिया जाता है हालने वाले पेलवान geforsकार लेकर वापस सल्मान के साथ अपने गाव अपने खर ठीस कर वाना किया जाता है और हिमाजेल परदेश के अंदर यड्कियों से भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करता रहूं वीडियो और आपको हिमाचल परदेश की सब्सक्राइब करता रहूं परदेश के अगले मेले का दोमन करेंगे और अगले मेले की वीडियो बनाएंगे को शेर करेंगे और अखके वीडियो को शेर के रहूंन को सुस्राइब